Know that I'm just going insane.
Welcome to our society. और आज की वीडियो का टॉपिक जैसा कि आपको वीडियो के टाइटल से पता लग गया होगा, आज जो है ना वो दोबारा मैंने पोल्ट्री के हवाले से वीडियो एक बनानी है। बहुत सारे लोग जो है ना आ, मेरे चैनल पर आए ही इस वजह से क्योंकि मैंने पोल्ट्री की जितनी भी वीडियोस बनाई हैं वहाँ से तकरीबन मेरे चैनल को जो है ना वो बूम मिलना शुरू हुआ है और लोगों ने देखना शुरू किया है और वहीं से मेजोरिटी के जो सब्सक्राइबर हैं वो भी वहीं से आए हैं। तो सिंपल सी एक आप लोगों को चीज़ बताऊँगा कि मील वर्म्स के हवाले से और बहुत सारी डिफरेंट किस्म की वीडियोस जो है ना मैं बनाने लग गया था दरमियान के अंदर, क्योंकि मैं ये समझता हूँ कि इस टॉपिक पे वीडियो बनाना बहुत ज़रूरी हो गया था। वो इस वजह से भी था क्योंकि ये टॉपिक्स जो थे ना वो बिल्कुल नए थे। मील वर्म्स के टॉपिक्स नए थे, वर्म्स कोकोनट वर्म्स के टॉपिक्स नए थे। फिर उसके साथ साथ जो है ना पीछे आप लोग अगर जाते जाएँ तो ये जो लोग बजेस की फार्मिंग कर रहे हैं इसके ऊपर टॉपिक्स ये जो है ना ये रिलेटिवली नए हैं लोगों के लिए और इसके ऊपर जो है ना वो थोड़ी बहुत टेक्निकलिटी की ज़रूरत होती है, जिसकी वजह से लोगों ने जो है ना वो बड़ा अप्रिशिएट किया, कमेंट किए और लोगों ने बताया कि जो है ना इन्फॉर्मेशन उनके लिए काफ़ी जो है ना वो कारगर साबित हुई है। ठीक है, उसके साथ जैसे अयाम सेमानी के ऊपर मैंने बड़ी वीडियोस बनाई हैं और एग के हवाले से, आ, मीट के हवाले से फार्मिंग आपने पोल्ट्री की किस तरीके से करनी है उसके ऊपर भी मैंने आपको बड़ी इन्फॉर्मेशन दी थी। ठीक है, तो आज की वीडियो भी जो है ना वो इसी हवाले से अंडों की फार्मिंग के हवाले से मैं आप लोगों को बताऊंगा, क्योंकि सिंपल सा आप लोगों को एक मैं फार्मूला बताता हूँ कि सर्दियों का वक्त आ चुका है और लोग जो है ना वो अंडे वाफर मिकदार में ख़रीद रहे हैं। अंडों का रेट भी जो है ना वो थोड़ा सा ऊपर चढ़ा हुआ है। तो कोशिश करूँगा आप लोगों को जो है ना वो मैं आ, अंडों की फार्मिंग के हवाले से इंफॉर्मेशन दूंगा कि कौन सी ब्रीड जो है ना वो अंडों के हवाले से सबसे बेहतरीन है। ठीक है, इसके अंदर आप लोगों को दो चार चीज़ें मैं बताऊंगा जो आपके लिए बेनिफिशियल होंगे ओवरऑल। ठीक है, तो सबसे पहले आप लोगों को बताता हूँ कि जो तीसरे नंबर पे सबसे अच्छी ब्रीड अंडों के हवाले से है आर आई आर। अब आप सब लोगों को पता है कि यार ये आर आई आर होती है, ये ब्रीडें जो है ना ये तकरीबन सेम है, क्योंकि इनकी एग की एवरेज जो है वो तकरीबन 270 से 300 के दरमियान होती है। अगर आपके पास अच्छी प्योर ब्रीड है तो थोड़ी अंडों की एवरेज कम है। अगर आपके पास जो है वो एफ वन या कमर्शियल ब्रीड की तरफ अगर आप चले जाते हैं तो अंडों की एवरेज थोड़ी सी बढ़ जाती है और वज़न इनका जो है ना वो थोड़ा सा कम हो जाता है। अब बहुत सारे लोगों को ये बात तो पता होगी कि जो आर आई आर है, Rhode Island Red जो है, और उसके बाद Australorp है आपकी जो ब्लैक chicken है और ये ब्राउन chicken, दोनों ये मुर्गियां जो है ये तकरीबन जो है गोश्त के लिए भी पाली जाती हैं और अंडों के लिए भी पाली जाती है। इनका एवरेज गोश्त जो होता है वो तकरीबन मेल का तीन से साढ़े तीन किलो तक चला जाता है और अंडों की एवरेज आपको पर मैंने अभी बता दी है दो सौ सत्तर से तीन सौ के दरमियान होती है।
अब आपको इसके अंदर बेसिक चीज़ बताने का मकसद ये है कि जब भी आप ये मुर्गियाँ पालेंगे, अंडों की एवरेज तो आपकी जो है ना वो पूरी होती रहेगी, आप इनको अंडों के लिए तो पाल ही रहे हैं। उसके बाद क्या होता है कि बहुत सारे लोग जो है ना इनको गोश्त के लिए भी रख लेते हैं कि जब इनका सीज़न ऑफ होगा और गोश्त का सीज़न आता है नॉर्मली, तो फिर इनको गोश्त के भाव जो है वो बेच दिया जाता है, जिससे पैसे जो है ना वो एक मुर्गी से डबल रिसीव हो जाते हैं। तो इस वजह से ये मुर्गी जो है ना वो काफ़ी कारगर साबित हुई है मार्केट के अंदर। लेकिन चूँकि हम अंडों की बात कर रहे हैं तो इस वजह से अंडों के हवाले से इस मुर्गी को हमने तीसरे नंबर पे रखा हुआ है। दूसरे नंबर पे जो मुर्गी आती है उसको बोलते हैं प्ले माउथ। प्ले माउथ ये जो मुर्गी है इसका मैं आपको ओवरऑल बताता हूँ कि इसका अंडे का साइज जो है ना वो बहुत बेहतरीन होता है। इस मुर्गी का अंडे का साइज जो है वो तकरीबन फार्मी अंडे के बराबर होता है और ये भी देसी कलर का ही अंडा देती है, जो आपके पास लाइट ब्राउन या थोड़ा सा डार्क ब्राउन कलर का अंडा जो आपके पास मार्केट के अंदर मिलता है। अगर आप ये चाहते हैं कि मेरे पास देसी अंडा हो और अंडे का साइज़ जो है वो तकरीबन बड़ा फार्मी जितना अंडे का साइज़ हो, तो फिर जो है आप प्ले माउथ का जो है वो इंतखाब कर सकते हैं। बाकी ओवरऑल इसके भी अंडों का जो वो साइज मेजोरिटी जो है वो 270 से एवरेज जो है वो 270 से 300 के दरमियान रहती है। और ये मुर्गी भी तकरीबन जो है वो अपना वज़न है ढाई किलो से तीन किलो के आसपास कर लेती है। तो ये भी कैटेगरी जो है वो अंडों के हवाले से भी और मीट के हवाले से भी दोनों वालों से बेहतर है। पहले नंबर पे जो ब्रीड आप लोगों को मैं बताने लगा हूँ वो बेसिकली ब्रीड है लोहमैन ब्राउन। लोहमैन ब्राउन का इंतखाब मैंने इसलिए किया क्योंकि ये वीडियो जो है वो अंडों के हवाले से हम बना रहे थे। आप सब लोगों को पता होगा कि लोहमैन ब्राउन जो है वो बिल्कुल भी मीट के लिए जो है ना वो नहीं पाली जाती, क्योंकि इस मुर्गी का मीट के हवाले से अगर आप प्रोडक्शन करेंगे तो आप घाटे में ही रहेंगे, क्योंकि ये मुर्गी मीट के हवाले से बहुत कमज़ोर है और हार्डली वज़न जो है ना अपना डेढ़ किलो मेल के अंदर और फीमेल जो है वो तकरीबन 800 से लेके 1100 ग्राम के दरमियान पाई जाती है। अब आप सब लोगों को पता है कि जो लोहमैन ब्राउन है वो दुनिया के अंदर वर्ल्ड क्लास ब्रीड है। अगर आप देसी अंडे खाना चाहते हैं और अंडों की प्रोडक्शन चाहते हैं 300 अंडों से ऊपर, अगर आप चाहते हैं कि आपके पास तकरीबन 320 से 330 अंडों की जो है ना वो एवरेज सालाना आए, तो आप इस ब्रीड का जो है वो इंतखाब कर सकते हैं, क्योंकि ये अंडे देने की माहिर तरीन ब्रीड है और अंडे देने में इसका कोई सानी नहीं अगर देसी अंडों की बात की जाए। वीडियो का इख्तिताम होने से पहले आप लोगों को मैं एक छोटी सी बात बताता चलूं कि अगर आप घरेलू तौर पर अपना जो है वो प्रोडक्शन का आगाज़ करना चाहते हैं तो मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा कि आप दूसरी या तीसरे नंबर की जो है ना वो ब्रीडों पर जाएं, ताकि आपके गोश्त के हवाले से भी आप उनको टारगेट कर सकें कस्टमर्स को, और अंडों के हवाले से भी जो है आप अपने कस्टमर्स को जो है वो टारगेट कर सकें। ठीक है, अगर आप प्योरली अंडों का कारोबार करना चाहते हैं और आप एक छोटा सा पोल्ट्री फार्म अंडों का डालना चाहते हैं तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप पहली ब्रीड की तरफ जाएं जिसको हमने बोला है लोहमैन ब्राउन। और इंशाल्लाह कोशिश करता हूं कि आप लोगों के लिए ये वीडियो जो है बहुत कारआमद साबित होगी और आप इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा उठाएंगे। तो अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो ज़रूर कमेंट के कमेंट के अंदर कीजिए, ताकि उसका ऊपर मैं एक आपके लिए सेपरेट वीडियो बना के आपके सवालात का जवाब दे सकूँ। तो इसी के साथ वीडियो का इख्तिताम हुआ चाहता है। मुझे अपनी दुआ में ज़रूर याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमानिल्लाह।